हेलो फ्रेंट्स आप कैसे हैं? दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के अजीबो गरीब रेस्टोरेंट की बारे में बताने वाला हूँ और दोस्तो आज में आपको एक ऐसे रेस्टोरेंट की बारे में भी बताने वाला हूँ पर दोस्तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, यह एक तीन मंजिला कॉफी शॉप है, पर जो वीर्ड यानी अजीबो गरिब रेस्टोरेंट का टाइटल इसे मिला है, वो इसे सेकेंड और थर्ड फ्लोर में बने कैफे से मिला है, दोस्तो इन दोनों फ्लोर के फर्श पे पानी दे रहते होंगे, या कोई डरावने लोग यहाँ पर रहते होंगे, पर दोस्तो इस रेस्टोरेंट को जान बुच के वेंपायर थीम पर बनाये गया है, जहाँ पर आपको डरावनी भूतों के स्टैचू और नकली खून से लत्पत, भूतों की मुर्तिया देखने को मिल जाए और दोस्तो इस रेस्टोरेंट में बहुती अजीबो गरीब नाम के पकवान मिलते हैं, इसके लवा यहाँ पर खाने को प्लेट में बड़े अजीब तरीके से सजा की लाये जाता है, जैसा कि आप इस फोटो में देख सकते हो, दोस्तो आप लोग इस वीडियो में देख र बताने जा रहा हूं, वो हमारे प्रिये देश भारत का है, तो चली जानते हैं, दोस्तो अगर आप बिना क्राइम करें, जेल में बैटके एक कैदी की तरह खाना खाने का तजरूरबा लेना चाते हैं, तो भाई स्वागत है आपका बैंगलोर में बने इस जेल थीम रेस्ट दोस्तो इसका नाम सुनके आपका मन अजीब सा हो गया होगा, लेकिन दोस्तो जैसा आप सोच रहे हैं, वैसा बिल्कुल भी नहीं है, इस रेस्टोरेंट में आपको टेस्टी फूड ही मिलेगा, लेकिन आपको खाने को टोयलेट सीट पे बैठके खाना होगा, और तो और जिसमें से आप खाना निकालेंगे, वो बरतन भी टोयलेट सीट के सेप में होगे, दोस्तो पहले तो इस रेस्टोरेंट में जाते ही आपको ऐसा लगेगा, कि आप किसी बातरों में आ गये हो, क्योंकि इसको एक बातरों की थीम पे बनाये गया है, और इस रेस्टोरेंट क रेस्टोरेंट में क्यों जाएगा, तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जाने के लिए लोग कई महीनों तक वेट करते हैं, जूकि इसकी एडवांस बुकिंग करानी पड़ती है, और यह रेस्टोरेंट लेंडन में है, जिसका नाम दब बुनियादी है, तो दोस्तो ब पानी वाट